Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs, छत्तीसगढ़, राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय वे सभी समसामयिकी जो हमारे लिए परीक्षा उपयोगी हैं या फिर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन current affairs को डील कर रहे हैं। आज है 3 जून 2024 यानी कि मंडे, और आज है हमारे लिए छत्तीसगढ़ current affairs डे। मई महीने के चौथे हफ्ते यानी कि मई के आखिरी हफ्ते में जो कुछ भी छत्तीसगढ़ में समसामयिकी घटनाएं रही हैं, आज हम उनको देखने वाले हैं। आज के सेशन को शुरू करने से पहले एक विषय है जिस पे चर्चा करना जरूरी है। इंटेंस हीट वेव, जिससे ना केवल हमारा भारत बल्कि पूरा विश्व जिससे परेशान हो गया। इस बार की गर्मी ने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं और ये जो इंटेंस गर्मी पड़ रही है, अत्यधिक गर्मी पड़ रही है, इसका बिल्कुल जो प्राइमरी रीजन है, जो बेसिक रीजन है, वो है क्लाइमेट चेंज। और ये क्लाइमेट चेंज हो क्यों रहा है? ग्लोबल वार्मिंग के कारण। क्योंकि हम सभी ग्लोबल वार्मिंग को बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, हमको इसका निदान भी पता है। हमको कम से कम क्या करना है, जो ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट करने वाले सब्सटेंसेस हैं उनको एनवायरनमेंट में रिलीज करना है और ज्यादा से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने वाले हमारे जो पेड़ पौधे हैं उनको ज्यादा से ज्यादा करना है, क्या लगाना है। तो आज मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से अपील करना चाहता हूं, अपने घरों के आसपास में एटलीस्ट 2 पेड़ आप लगाएं, है ना। छोटा पेड़ लगाएं, चाहे आप बीज के रूप में उसे लगाएं, लेकिन उसका ध्यान रखें कंटिन्यूअसली पूरे एक साल तक, वरना चुनाव के रिजल्ट्स तो आएंगे ही आएंगे। भाजपा आएगी चाहे कांग्रेस आएगी, एनडीए आएगा चाहे यूपीए आएगा, 400 पार हो ना हो, लेकिन अगर हम लोग इसी तरीके से <clears throat> क्लाइमेट चेंज को नजरअंदाज, नजरअंदाज करते रह गए तो इस बार तो हमारा 46-47 डिग्री सेल्सियस में रुक गया, अब की बार 48 पार हो जाएगा और अगली बार 50 पार, है ना। इसलिए मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा, पेड़ जरूर लगाएं और सिर्फ लगा करके छोड़ना नहीं है, पेड़ लगा करके उनका देख रेख करना है, उनकी नर्सिंग करनी है साल भर। आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। हम, हमारा जो फॉर्मेट है हम उसी फॉर्मेट में इस वीडियो को कवर करेंगे। <clears throat> सबसे पहले हम देखेंगे हमारे छत्तीसगढ़ में इस हफ्ते हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहा है। तो एक हमारे पास में है छत्तीसगढ़ विजन दो हज़ार दूसरा है महतारी सदन योजना, तीसरा है amendment in Chhattisgarh rules and orders criminal. Chhattisgarh के रूल्स और ऑर्डर जो क्रिमिनल का है उसमें कुछ संशोधन हुए हैं, उसको हम देखेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे छत्तीसगढ़ के सरकार की एक बहुउद्देशीय योजना के बारे में जिसका नाम है गोवंश अभ्यारण्य योजना। कैटल सेंचुरी बनाने का जो प्लान किया जा रहा है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा, उसको देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे <clears throat> कोई ऐसे चर्चित स्थान है जो हाल फिलहाल में मई महीने के चौथे हफ्ते में न्यूज में बने रहे। एक है आपके गंधेश्वर महादेव, दूसरे हैं आपके पास में शिव सागर बांध जो कि बिलासपुर में है, तीसरी है आपके पास में स्कंद माता की प्रतिमा जो कि कहाँ पर है, मल्हार में है। इसके बाद में कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो हमारे लिए चर्चित बने रहे हैं इस इस हफ्ते, उनके बारे में भी देख लेंगे। पहले हैं आपके पास में संतोष चौबे, दूसरी है नी, नीनू इटेरिया और तीसरी है स्मृति कटेलिया, चौथे हैं प्रमोद साहू। ये वो व्यक्ति हैं जो किसी न किसी कारण से इस बार क्या बने हुए हैं, न्यूज में बने हुए रहे हैं, है ना। इसके बाद हम लोग देखेंगे हमारे पास में खेल से संबंधित कुछ आपके समसामयिकी हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़ राज्य स्तरीय युवा एथलेटिक्स अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज कराया जाने वाला है, जिसके लिए एक चयन कंपटीशन की गई थी, चयन प्रतिस्पर्धा रखी गई थी, उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे छत्तीसगढ़ कबड्डी प्रीमियर लीग, बहुत ज्यादा कुछ इसमें जानने का नहीं है, बस इसका कौन सा संस्करण है और ये कहाँ पर हो रहा है ये हमको देखना है। और फाइनली एक डेटा आया है ट्राइबल डिपार्टमेंट का, जिसमें पहाड़ी कोरवाओं से संबंधित कोई जानकारी है, उसको भी हम देख लेंगे। <clears throat> तो शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ विजन दो हजार सैतालीस, टू थाउजेंड फोर्टी सेवन। तो ये जो है ये है आपका एक डॉक्यूमेंट है जो कि राज्य नीति आयोग, राज्य नीति आयोग द्वारा तैयार की जा रही है, है ना। इसका पूरा नाम क्या है? अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन दो हजार सैतालीस या फिर अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन दो हजार सैतालीस। जैसा कि हम सभी को पता है, <clears throat> हमारी जो रिफॉर्मिस्ट गवर्नमेंट है सेंटर में बैठी हुई, उनका है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित कैटेगरी का देश बना दिया जाना चाहिए। उसके लिए उनका एक विजन है जिसको हम बोलते हैं विजन दो हज़ार सैंतालीस, विजन दो हज़ार सैंतालीस। तो उसी विजन दो हज़ार सैंतालीस जो केंद्र की है <clears throat> उसमें हमारे छत्तीसगढ़ का योगदान किस प्रकार से रहेगा, हम अपने छत्तीसगढ़ को किस हिसाब से विकसित करेंगे, उसके लिए हमारे राज्य की जो नीति आयोग है, जो हमारे राज्य में प्लानिंग और इंप्लीमेंटेशन की हाईएस्ट विंग है, उसमें उन्होंने अभी शुरुआत कर दिया है क्या, एक डॉक्यूमेंट बनाना, छत्तीसगढ़ विजन 2047, पूरा नाम रहेगा इसका अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन एट 2047। ठीक है, तो देख लेते हैं इसमें क्या है। It is a document being prepared by Rajya Niti Aayog as vision for developed Chhattisgarh by 2047, which will boost the vision 2047 of central government, which aims to be, bring India into developed category by 2047। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, ये आपका 2047 तक विकसित छत्तीसगढ़ के विजन के रूप में राज्य नीति आयोग द्वारा तैयार किया जा रहा एक दस्तावेज है जो केंद्र सरकार के विजन 2047 को क्या देगा, बढ़ावा देगा। और इसका उद्देश्य क्या है, 2047 तक, 2047 तक क्या करना है इसका विजन, 2047 तक भारत को जो विकसित श्रेणी में लाने का विजन है उसमें छत्तीसगढ़ का योगदान है। ठीक है, आगे देखते हैं। इसकी कुछ प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं, मतलब हमारे छत्तीसगढ़ में अगर हम ये विजन देख रहे हैं कि 2047 तक हम इसको क्या करेंगे, विकसित करेंगे, तो हम किन क्षेत्रों पर बिल्कुल फोकस करके अपना काम करेंगे, वो प्रायोरिटी एरियाज हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। हो सकता है आगामी, हालांकि अभी ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर नहीं हुआ है, जब ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर हो जाएगा तो हम एक पूरा सेपरेट वीडियो बनाएंगे। ये आपका जो डॉक्यूमेंट होगा Amritkaal Chhattisgarh vision at the rate 2047, इसके ऊपर पूरा हम एक सेपरेट वीडियो बना करके उसको डील करेंगे, है ना। अभी हमारे लिए क्या है, प्रायोरिटी एरियाज हैं। एक है क्या, health and happy, healthy and happy society, मतलब स्वस्थ और खुशहाल समाज बनाना इनका एक क्या है, बिल्कुल की फोकस एरिया रहेगा। दूसरा इनका क्या रहेगा, सुशासन, है ना, यानी कि गुड गवर्नेंस। उसके बाद में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट या फिर तकनीकी विकास। और फाइनली इनका जो की एक एरिया है चौथा, वो है क्या, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, मतलब बुनियादी ढांचे या फिर अधोसंरचना का विकास करना। कहां पर, हमारे राज्य में। ये अधोसंरचना दोनों हो सकती हैं, सामाजिक, सोशल और इकोनॉमिकल, मतलब सामाजिक और आर्थिक दोनों प्रकार की अधोसंरचना का निर्माण करना है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग सामाजिक अधोसंरचना के दो उदाहरण और आर्थिक अधोसंरचना के दो उदाहरण हमको लिख करके कमेंट सेक्शन में बताएंगे, जिससे हमको एटलीस्ट ये क्लियर होगा कि आप लोगों को इस अधोसंरचना का सामाजिक और आर्थिक कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं। अगर नहीं होगा तो मैं अप-, अपने अगले वीडियो में इसको आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। ठीक है, अब देखते हैं ये कैसे होने वाला है।
तो ये जो हमारा विजन है दो के लिए, इसको हम कैसे करेंगे? तो इसको हम करेंगे शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म गोल्स बना करके, यानी कि अल्प अवधि के, मध्य अवधि के और दीर्घ अवधि के लक्ष्यों को हम तैयार करेंगे और उनको क्या करेंगे, उस हिसाब से लक्ष्यों की प्राप्ति करते चलेंगे, तब जाकर के हमारा क्या होगा, छत्तीसगढ़ डेवलप हो जाएगा। अब हम लोग बार बार यहाँ पर नाम ले रहे हैं राज्य नीति आयोग, राज्य नीति आयोग, ये शब्द आप लोग पहली बार सुन रहे होंगे क्योंकि ये शब्द अभी अभी ही आया है छत्तीसगढ़ में। अब राज्य नीति आयोग क्या है, कैसा है, इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। 10 जनवरी 2001 को राज्य योजना बोर्ड, राज्य योजना बोर्ड के रूप में गठित किया गया था। राज्य के संसाधनों को कुशल दोहन द्वारा लोगों के जीवन स्तर में तेजी से वृद्धि करने के उद्देश्य से, मतलब राज्य नीति आयोग उस समय दो सन 2001 में एक जनवरी सॉरी 10 जनवरी 2001 को स्टेट प्लानिंग बोर्ड के रूप में इसका गठन किया गया था। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? Rapid rise in the standard of living of people by efficient exploitation of resources of state, है ना। तो राज्य के जो संसाधन है उनका एक क्या करना है, कुशल दोहन करते हुए राज्य के लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में या फिर जीवन स्तर में त्वरित सुधार करना इसका क्या था, बेसिक उद्देश्य था। इसके बाद 2010 में 2010 में इसका क्या कर दिया गया, नाम चेंज कर दिया गया और इसके कार्य भी बदल दिए गए। पहले ये क्या था, स्टेट प्लानिंग बोर्ड था, उसके बाद में इसको क्या कर दिया गया, स्टेट प्लानिंग कमीशन बना दिया गया। यानी कि राज्य योजना बोर्ड से हटा करके इसे क्या बना दिया गया, राज्य योजना आयोग बना दिया गया। तो ये बोर्ड बना कब, बोर्ड के रूप में इसकी स्थापना हुई सन 2001 में। फिर इसे एक कमीशन बना दिया गया या फिर आयोग बना दिया गया कब, सन 2010 में। इसके बाद में 2010 से लेकर के 2020 के बीच में इसको दो बार फिर से इसका क्या किया गया, पुनर्गठन किया गया, रिकंस्टिट्यूशन किया गया। एक बार 2014 में और 2020 में। हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है हाल फिलहाल में, यानी कि मार्च 2024 में इस जो आपका स्टेट प्लानिंग बोर्ड है, ये जो 2014 और 2020 में इसका पुनर्गठन किया गया था, इसकी सदस्यता के आधार पर इसका पुनर्गठन किया गया था। बोर्ड के रूप में इसे स्थापित किया गया 2001 में, 2010 में इसे आयोग बनाया गया और फाइनली 2024 में, मार्च 2024 में इसको क्या कर दिया गया, प्लानिंग कमीशन से हटा करके इसका नाम रख दिया गया क्या, राज्य नीति आयोग। तो आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट इस बार के Mains के लिए ये हो जाता है राज्य नीति आयोग। जैसा कि आप लोगों को दंतेवाड़ा का सोपान दे सकता है, उसी प्रकार आपको राज्य नीति आयोग का सोपान दे सकता है, है ना। मतलब उसका उसके जन्म से लेकर के अभी तक की उसकी जो भी कहानी रही है राज्य नीति आयोग की, उसके बारे में आपको चार आठ नंबर का सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। तो 2010 से दो बार यानी 2014 और 2020 में इसका पुनर्गठन किया गया। मार्च 2024 को राज्य योजना आयोग का नाम बदलकर राज्य नीति आयोग कर दिया गया, ठीक है। अब इसका थोड़ा सा हम कंपोजिशन देख लेते हैं या फिर इसकी संरचना देख लेते हैं। कंपोजिशन, वर्तमान में इसका कंपोजिशन या फिर संरचना कैसी है ये देख लेते हैं हम लोग। एक तो होंगे यहाँ पर एक चेयरमैन, चेयरमैन होंगे यहाँ पर, और चेयरमैन कौन है? ये है आपके ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर या फिर उनके कोई नॉमिनी, मतलब जो भी आपके राज्य के मुख्यमंत्री होंगे वो इसके क्या हो जाएंगे, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन हो जाएंगे या फिर पदेन अध्यक्ष हो जाएंगे। उसके बाद में एक फुल टाइम मेंबर होगा यहाँ पर, फुल टाइम वाइस प्रेसिडेंट होगा, यानी कि पूर्णकालिक उपाध्यक्ष। ये एक हो गए अध्यक्ष जो मुख्यमंत्री होंगे या उनके द्वारा नामित कोई व्यक्ति होगा। दूसरा होगा उपाध्यक्ष जो राज्य शासन द्वारा मनोनीत किया जाएगा, नॉमिनेट किया जाएगा। तो ये जो आपका फुल टाइम वाइस प्रेसिडेंट है ये नॉमिनेटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट हो गए। इसके बाद एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होंगे, मतलब चार पदेन सदस्य होंगे जो कि कौन होंगे, चीफ मिनिस्टर के द्वारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से नामित चार व्यक्ति होंगे जो लोग क्या होंगे, इसके सदस्य होंगे। कैसे सदस्य? पूर्णकालिक सदस्य। तो इसमें चार आपके पदेन सदस्य होंगे जिनका क्या होगा, जो आपके मुख्यमंत्री द्वारा नामित होंगे। मंत्री परिषद में से चार मंत्रियों का क्या किया जाएगा, इसमें आपका <clears throat> पदेन सदस्य बनाया जाएगा। ये आपके एक, फिर उसके बाद में आ जाएंगे एक होल टाइम मेंबर होंगे, है ना। एक्स ऑफिशियो मेंबर हम लोग देख लिए, फुल टाइम वाइस प्रेसिडेंट देख लिए, एक होल टाइम मेंबर होंगे, पूर्णकालिक एक सदस्य होंगे जो क्या होंगे, राज्य शासन के द्वारा ये भी मनोनीत किए जाएंगे। इसके बाद में आपका अंशकालिक सदस्य आएंगे, तीन अंशकालिक सदस्य हैं यहाँ पर, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हैं ये तीन, है ना। और ये कहाँ से होंगे, eminent person from agriculture, industry, education, health, social sector, economics, nominated by state government होंगे ये लोग। मतलब ये लोग कहाँ से, कृषि, उद्योग, शिक्षा, स्वास्थ्य, सामाजिक क्षेत्र, ये सारे क्षेत्रों से होंगे। कौन होंगे, विशिष्ट व्यक्ति होंगे। इसके बाद और दो अंशकालिक व्यक्ति आ रहे हैं, पार्ट टाइम मेंबर्स हैं ये। और ये दो पार्ट टाइम मेंबर्स कौन होंगे, ये भी नॉमिनेटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट ही होंगे as ex officio members on yearly rotation basis. मतलब ये जो पार्ट टाइम दो मेंबर्स होंगे ये लोग दो दो साल के, एक एक साल के रोटेशन में क्या होते जाएंगे, चेंज होते जाएंगे, है ना। और ये लोग कहाँ से रहेंगे, ये मेजर जो आपकी यूनिवर्सिटीज हैं राज्य की, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे कि आईजीकेवीज वगैरह, उन सब जगहों से होंगे। इसके बाद में इनका एक पूरा क्या होगा, सेक्रेटेरिएट होगा।
पूरा इनका क्या होगा, अंशकालिक देख लिए, स्थायी सदस्य देख लिए, जिनको हम आमंत्रित करेंगे एक एक साल के चक्रानुसार एक एक साल में ये बदलते जाएंगे। कितने होंगे स्थायी आमंत्रित वाले? दो होंगे। अब इनका पूरा एक क्या रहेगा, सेक्रेटेरिएट रहेगा, सदस्य सचिव रहेंगे ये, शासन द्वारा पदस्थ सचिव स्तरीय अधिकारी रहेंगे जो कि सलाहकार रहेंगे, चार सलाहकार, फिर उप सचिव रहेंगे, संयुक्त संचालक रहेंगे वित्त के इनके अंडर में, फिर संयुक्त संचालक रहेंगे तकनीकी, फिर इनके अंडर में अवर सचिव, यहाँ पर आ जाएंगे शोध अधिकारी। तो ये डायग्राम आप लोग एक बार देख लीजिएगा, अगर नहीं समझ में आता है तो इसको रट्टा मार लीजिएगा, अगर ये आप लोगों से Mains में टकरा गया है ना, कंपोजिशन ऑफ स्टेट नीति आयोग या फिर राज्य नीति आयोग का क्या संरचना बताइए, तो कुछ नहीं, आप लोगों को यही जो डायग्राम है इसको ही वहां पर समझाना होगा, ठीक है। ये और ये ये दोनों का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे, और यही है आपका क्या, स्टेट राज्य नीति आयोग का संरचना या फिर उसकी कंपोजिशन। दूसरा जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है महतारी सदन। अब ये महतारी सदन योजना क्या है? यह एक प्रकार की सामुदायिक भवन होगी जो विशेष रूप से महिलाओं के लिए रोजगार सृजन रोजगार सृजन के साथ साथ उन्हें काम करने के लिए जगह प्रदान करने के लिए बनाया जाएगा। तो ये महतारी सदन योजना क्या है? इस योजना के तहत महतारी सदन बनाए जाएंगे और ये महतारी सदन क्या होगा? ये एक एक प्रकार का आपका सामुदायिक भवन होगा, कम्युनिटी बिल्डिंग होगी, जो कि क्या होगी, स्पेसिफिकली बनाई जाएगी महिलाओं को क्या करने के लिए, रोजगार मुहैया कराने के लिए, और साथ साथ रोजगार मुहैया कराने के साथ साथ उन्हें एक विशिष्ट स्थान प्रदान करने की, जहां पर बैठ करके वो अपना क्या करेंगी, अपना कार्य करेंगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारा क्या हो जाता है, एक योजना हो जाती है छत्तीसगढ़ की, जो महिला उत्थान एवं महिला सशक्तिकरण के लिए लाई जा रही है, है ना। अब इसका जो कार्य होगा वो छत्तीसगढ़ सरकार के पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग द्वारा कराया जाएगा और प्रथम चरण में छत्तीसगढ़ के प्रत्येक ब्लॉक में दस महतारी सदनों का क्या किया जाएगा, निर्माण किया जाएगा। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ये जो आपका सन 2024 और 25 का वित्तीय वर्ष है, मतलब इसको हम बोलेंगे वित्तीय वर्ष 2024, जो 24 1 अप्रैल 2024 से शुरू होकर के 31 मार्च 2025 तक चलेगा। इसमें पहले फेज के महतारी सदनों को क्या किया जाएगा, निर्माण कराया जाएगा। कैसे निर्माण कराया जाएगा? एक ब्लॉक में, जो छत्तीसगढ़ का एक डेवलपमेंट ब्लॉक है, है ना, वहां पर क्या होगा, विकास खंड, वहां पर दस महतारी सदनों का क्या करना है, निर्माण कराना है। तो कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ में पहले चरण में कितने सदनों का निर्माण होगा, 1460, क्योंकि हमारे छत्तीसगढ़ में कितने विकास खंड है भैया, तो एक सौ 46 विकास खंड है हमारे छत्तीसगढ़ में। अब इसी के साथ में आप लोग जवाब देंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में वर्तमान में तहसील कितने हैं, कितने तहसील हैं, और तहसीलों और विकास खंडों के बीच में डिफरेंस क्या है, ये भी आप लोग बताएंगे, है ना। अगर आप लोगों को क्लियर नहीं होगा तो अगले वीडियो में हम आपका इसका भी समाधान कर देंगे। आप कमेंट करके इस बात को जरूर बताएंगे कि अगर आप लोगों को क्लियर नहीं होगा तो। तो एक तरफ आपको बताना है क्या छत्तीसगढ़ में तहसीलों की संख्या कितनी है, दूसरा आपको बताना है छत्तीसगढ़ में तहसीलों और विकास खंडों में क्या अंतर है, है ना। और एक और सवाल हमने क्या पूछा था, सामाजिक और आर्थिक अधोसंरचना के दो दो उदाहरण आप लोगों को हमें लिख करके बताने हैं कमेंट सेक्शन। चलिए आगे चलते हैं। तो इसका उद्देश्य क्या है, हमने देख लिया कि ये पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग द्वारा इसका क्या होना है, क्रियान्वयन होना है, Panchayat and rural development department. अब इसके उद्देश्य क्या है, हमने उद्देश्य भी बातों बातों में देख ही लिया है, टू जनरेट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, रोजगार के अवसर पैदा, पैदा, पैदा करने के लिए। दूसरे हैं आपके पास में to provide special place for women group और इंस्टीट्यूशन टू वर्क अपॉन, मतलब महिलाओं के समूहों एवं संस्थानों को, महिलाओं के समूहों एवं संस्थानों को काम करने के लिए विशेष स्थान प्रदान करना भी इसका एक क्या है, उद्देश्य है। फिर गांवों का सर्वांगीण विकास करना, मतलब रोजगार, महिला रोजगार का उत्थान कराते हुए गांवों का सर्वांगीण विकास करना ही इसका क्या है, उद्देश्य है। अब यहां से एक सवाल आप लोगों का और आ जाएगा डीपीएसपी से संबंधित, यानी कि directive principles of state policy. हमारे भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में ये बोला गया है कि हमें गांवों का विकास करना है, है ना। ये एक आपका सामाजिक नीति निदेशक तत्वों में आएगा। आप लोग उस आर्टिकल को खोज करके हमें बताएंगे जो ये बोलता है, जिस आर्टिकल के माध्यम से हमें ये बोला जाता है गांवों का विकास हमको करना है। मतलब राज्य सरकारें, चाहे वो केंद्र की हो चाहे राज्य की हो, वो अपने नीतियों का कुछ इस प्रकार से निर्माण करेंगी कि देश में किनका विकास ज्यादा से ज्यादा हो सके, गांवों का। वो वाला आप क्या करेंगे, हमें अनुच्छेद खोज करके ला करके बताएंगे। अब ये जो बिल्डिंग्स बनने वाली हैं उसकी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं, हालांकि हमारे एग्जाम में किसी काम का नहीं है, फिर भी यहाँ पर दो रूम्स होंगे जो ऑफिशियल पर्पस के लिए होंगे, चाहे वो कार्यालय बना सकते हैं चाहे दुकान बना सकते हैं। एक हॉल होगा 60 मीटर स्क्वायर का, जहां पर क्या होगा, अ, संचालन का क्षेत्र होगा या फिर कार्य वहां पर किया जाएगा। जो भी आपका, अगर कोई सिलाई कढ़ाई से संबंधित अपना रोजगार वहां पर करने वाले हैं तो एक ऑफिस हो जाएगा जहां से वो लोग अपना आउटलेट क्रिएट करेंगे। फिर दूसरा ऑपरेशनल जोन रहेगा जहां पे वो लोग एक्चुअली सिलाई कढ़ाई करने वाले होंगे। इसके बाद में एक किचन भी होगा और स्टोर रूम भी होगा, है ना।
साथ ही यहाँ पर आप लोगों को ट्यूबवेल की व्यवस्था दी जाएगी और साथ में वाटर हार्वेस्टिंग किट दिया जाएगा, जल संचयन का किट दिया जाएगा। महिला सुरक्षा के लिए चार दीवारी का निर्माण किया जाएगा, बाउंड्री वॉल का निर्माण किया जाएगा। 25 लाख रुपए की निवेश के साथ में सामुदायिक आपका शौचालय बनाया जाएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसी योजना के अंदर में सामुदायिक शौचालय और जो स्वच्छ भारत अभियान है उसको भी क्या मिलेगा, इसमें से बूस्ट मिलता चलेगा। तीसरा देखते हैं हम, Chhattisgarh rules and order criminal में एक संशोधन किया गया है। बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। और खासकर ये 2023 और 24, 2023 और 2024 में होने वाला जो आपका राज्य सेवा परीक्षा होगी उसके मुख्य परीक्षा के लिए बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर इसमें हुआ क्या है। तो अन, दो चेंजेस हुए हैं हमारे पास में। Chhattisgarh rules and order criminal जो है इसमें दो चेंजेस किए गए हैं। एक नया रूल 87A यहाँ पर क्या किया गया है, स्थापित किया गया है, और दूसरा आपका सेक्शन 661, 641, नियम 641 कहाँ है, 641, नियम 641 में एक नया खंड घ या फिर एक नया क्लॉज ई जोड़ा गया है। तो ये दो बदलाव हुए हैं किसमें, Chhattisgarh rules and order criminal में, और ये किया गया है किसके द्वारा, आपके राज्यपाल के द्वारा, जो सीआरपीसी, सीआरपीसी के एक आर्टिकल के तहत राज्यपाल को क्या मिलता है, पावर मिलता है कि वो अपने राज्य में रूल्स एंड ऑर्डर्स जो होते हैं उसमें कुछ बदलाव कर सके। उसके आधार पर इसने क्या किया, राज्यपाल ने एक नया नियम इसमें <clears throat> स्थापित किया है जिसको हम बोल रहे हैं रूल नंबर 87A। ठीक है, अब देख लेते हैं ये क्या है। A new rule 87A has been included in Chhattisgarh Rules and Order Criminal after Rule 87. 87 के बाद में 87A लाया गया है। नियम 87A में बलात्कार पीड़ितों के बयान दर्ज करने के लिए सख्त नियम एवं निर्देश, दिशा निर्देश तय किए गए हैं। तो आप लोगों से ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, Mains में दो नंबर के लिए डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाएगा। Chhattisgarh rules and order criminal के रूल नंबर 87A किस चीज से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका जो रेप विक्टिम्स होती हैं हमारी, उनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने से संबंधित है। कैसा है आगे देखते हैं।
अब देखिए इसमें आपके चार पांच क्लॉजेस हैं, जो आपका रूल नंबर 87 ए है, इसमें चार पांच क्लॉजेस हैं, इनको हम लोग पढ़ लेते हैं। सबसे पहला है, बलात्कार की सूचना मिलने पर जो जांच अधिकारी होगा वो पीड़िता को बयान दर्ज कराने के लिए आ, सबसे नजदीकी न्यायिक मजिस्ट्रेट के पास में क्या करेगा, ले करके जाएगा। कैसे? तत्काल प्रभाव से ये इंतजाम करेगा कि जल्दी से जल्दी उस पीड़िता को कहां ले जाया जा सके, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास में ले जाया जा सके, जल्दी से जल्दी, इंस्टेंटली। दूसरा इसमें क्लॉज ये बोला गया है, जो आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होगा shall take victim to lady magistrate, मतलब कोशिश किया जाएगा जहां तक संभव हो सके जो आपकी पीड़िता है उनको कहां तक कहां लेके जाया जाएगा, जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो कैसी हो, जो क्या होंगी, लेडी होंगी, है ना, ताकि जो पीड़िता है उनको संकोच ना हो अपनी बात रखने में, पूर्णता रखने में, तो लेडी मजिस्ट्रेट के पास रखना होगा। ये दूसरा क्लॉज इसमें बोला गया है। तीसरा क्लॉज इसमें बोला जा रहा है जो record date and time of report of incidents and date and time of statement recording, मतलब जो घटना का आपको इंफॉर्मेशन दिया जाएगा किनको, जांच अधिकारी को, उसका डेट और टाइम आपको नोट करके रखना है, और साथ साथ स्टेटमेंट उसके कितने देर बाद रिकॉर्ड हो रहा है इसका भी डेट और टाइम आपको नोट करके रखना है, बोला जा रहा है जांच अधिकारियों को। इसके बाद में चौथा जो इसमें आपका क्लॉज दिया गया है, इसमें बोल रहा है पीड़िता को मजिस्ट्रेट के सामने ले जाने में 24 घंटे से अधिक की अगर देरी हुई तो उस देरी को केस डायरी में दर्ज किया जाएगा और उसकी एक प्रति मजिस्ट्रेट को सौंपी जाएगी। 24 घंटे के अंदर ही मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है पीड़िता को। 24 घंटे से अगर देरी हुई तो आपको बिल्कुल एग्जैक्ट जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है उनको एग्जैक्टली रीजन बताना पड़ेगा कि क्यों देर हुआ, और उसको केस का जो आपका चार्ज शीट होता है उसमें भी उसको मेंशन करना पड़ेगा। तो ये काफी स्ट्रिक्ट किया जा रहा है ताकि जो हमारी रेप विक्टिम्स हैं, बलात्कार की पीड़िताएं हैं, उनको ज्यादा परेशान ना होना पड़े। बहुत ही जबरदस्त कदम है हमारे छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट की तरफ से। हम सभी इसका तहे दिल से स्वागत करते हैं, इस आपका जो क्लॉज है, जो परिवर्तन किए जा रहे हैं उसका, ठीक है। इसके बाद में इसमें इसके बाद में इसमें पांचवा जो बात कहा जा रहा है वो कहा जा रहा है क्या, धारा 164 के तहत जो बयान दर्ज करने से पहले पीड़िता की तुरंत मेडिकल जांच कराई जाएगी और उसकी एक प्रति आपको मजिस्ट्रेट को दी जाएगी। मतलब ये जो पूरा का पूरा आपका मामला है पीड़िता का बयान दर्ज कराने का, ये जो है आपका आ, अनुच्छेद सॉरी धारा 164 के तहत होता है, है ना। अब धारा 164 के तहत होता तो है, एक और धारा है हमारे पास में धारा 164 ए, जिसमें बोला गया है इंस्टेंटली क्या करना है, मेडिकल करवाना है पीड़िता का। तो पीड़िता को मजिस्ट्रेट के पास पहुंचाने से पहले उसका मेडिकल कराना है, उसके बाद में उसका क्या करना है, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करना है। ये पांच बातें कही गई हैं किसमें, आपके नया जो रूल इसमें लाया गया है 87 A Chhattisgarh rules and order criminal में। इसके बाद में एक और आपका क्या किया गया है, एक नया क्लॉज जोड़ा गया है। आपका रूल नंबर 641 जो है, इसमें एक क्लॉज जोड़ा गया है ई या फिर घ, और इसके माध्यम से यह बोला जा रहा है कि कोई भी व्यक्ति धारा 164 के अंतर्गत दर्ज बयान की प्रति प्राप्त करने का हकदार नहीं है जब तक कि आरोप पत्र दाखिल होने के पश्चात मजिस्ट्रेट द्वारा समुचित आदेश पारित नहीं कर दिया जाता। मतलब क्या है, इसके पहले तक होता यह था कोई भी व्यक्ति एक सामान्य सा रिक्वेस्ट लेटर भेज करके मजिस्ट्रेट के सामने जो 164 के तहत आपका बयान दर्ज कराती थी पीड़िताएं, उनकी एक प्रति ले लेता था, उसकी कॉपी ले लेता था और वो कहीं ना कहीं उसको मैनिपुलेट करने की कोशिश करता था। लेकिन अब इस क्लॉज के ऐड हो जाने के बाद में अब कहीं पर भी ना आपको पब्लिक डोमेन में मिलेगा, ना कोई व्यक्ति उसका कॉपी ले सकता है बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन के, जो पीड़िता का बयान दर्ज कराया जाएगा 164 के तहत। इसलिए ये एक गोपनीय दस्तावेज भी हो जाएगा और कहीं ना कहीं इसके कारण जो मैनिपुलेशंस होते हैं रेप केसेस में वो भी कम हो जाएंगे। तो बहुत ही बेहतरीन एक स्टेप लिया जा रहा है हमारे गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के द्वारा, हम सभी इसका तहे दिल से स्वागत करते हैं। आगे चलते हैं, अगला हमारा है कैटल सेंचुरी या फिर गोवंश अभ्यारण्य। तो ये भी एक हमारे छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट की योजना है जिसके माध्यम से क्या हो रहा है, government of Chhattisgarh is planning to give extensions to Gothan. मतलब जो गोठान है छत्तीसगढ़ के पूर्व सरकार की एक योजना थी गोठान की, उन गोठानों का अब विस्तार करके उनमें और ज्यादा सुविधाएं ला करके उनमें और ज्यादा रोजगार का सृजन करा करके उन्हें सीधा सीधा एक गौवंशी अभ्यारण्य के रूप में क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा, डेवलप किया जाएगा। वही बोलना चाह रहा है ये, government of Chhattisgarh is planning to give extension to gothans and convert these gothans into a complete cow sanctuary dedicated for all round development of cattle in the state and for employment generation amongst the youth and women of rural areas. Chhattisgarh सरकार गोठानों का विस्तार करने के तथा इन गोठानों को संपूर्ण गो अभ्यारण्य, गोवंशी अभ्यारण्य में परिवर्तित करने के लिए योजना बना रही है।
जो राज्य में मवेशियों के सर्वांगीण विकास तथा ग्रामीण क्षेत्रों के युवाओं एवं महिलाओं के लिए रोजगार सृजन का एक समर्पित होगा। उसके लिए क्या होगा? समर्पित होगा। This program will be operational in line with Govardhan scheme of central government. तो केंद्र सरकार में एक गोवर्धन नामक योजना चल रही है, कुछ उसी तरीके के मापदंडों में इसे क्या किया जाएगा, आ, पालन करा करके इसका विकास किया जाएगा। हाल ही में हमारे पास जो डेटा है उसके हिसाब से पूरे छत्तीसगढ़ में 11,000 से ज्यादा गोठान है, जिसमें से लगभग 6,000 से ज्यादा, 6,000 प्लस जो गौठान है वो पूर्ण रूप से संचालित है, मतलब फुल्ली ऑपरेशनल है। तो ये पूरे के पूरे 11,000 जो आपके गौठान है इनका तो विकास किया भी जाएगा, साथ में किस रूप में किया जाएगा? गौ अभ्यारण्य के रूप में। और ऐसे ही और गौ अभ्यारण्यों का भी क्या किया जाएगा, शिलान्यास किया जाएगा छत्तीसगढ़ में। अब केवल ये सब बोल देने भर से नहीं होगा, इन सभी की कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग जरूरी होगी, इसलिए स्टेट लेवल एक मॉनिटरिंग सेल का क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा, राज्य स्तरीय निगरानी सेल बनाया जाएगा। उसके बाद में इसको डिसेंट्रलाइज किया जाएगा, विकेंद्रीकृत किया जाएगा, जिलों में, विकास खंडों में, तहसीलों में, ग्राम पंचायतों में, हर जगह ये जो आपका राज्य स्तरीय निगरानी सेल होंगे इनके व्यक्ति काम करेंगे। यहाँ पर भी रोजगार का सृजन होगा और निगरानी करेंगे कि सारा कुछ सही से पालन हो रहा है कि नहीं। इसके बाद में हम आते हैं हमारे दूसरे जो सबसे बड़ा फेस है हमारा चर्चित स्थान। तो हाल ही में जो चर्चित स्थान रहे हैं, प्लेसेस इन न्यूज रहे हैं, उनके बारे में हम देख लेते हैं। पहला है आपका गंधेश्वर महादेव। तो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछेगा गंधेश्वर महादेव कहाँ पर है, तो आपको पता होना चाहिए गंधेश्वर महादेव हैं महासमुंद में, सिरपुर में। अपने नाम के अनुरूप इनमें से इन यहाँ पर एक आपका शिवलिंग है जो लगभग 2000 सालों से ज्यादा पुराना है, 2000 साल पुराना या उससे भी ज्यादा पुराना है। खास बात इसकी ये है कि ये जो शिवलिंग है इससे तुलसी की खुशबू आती है। आप जैसे ही इस टेम्पल में एंटर करेंगे वैसे ही आपको हल्की हल्की खुशबू की सुगंध आनी शुरू हो जाएगी, और जैसे ही आप झुक करके प्रणाम करेंगे शिवलिंग को, वैसे ही आपको समझ में आएगा कि ये जो तुलसी की सुगंध है ये और कहीं से नहीं, उस शिवलिंग से ही आ रही है। और इसीलिए ही इनको हम बोलते हैं क्या, गंधेश्वर महादेव। कहाँ पर है ये? ये है सिरपुर में, जो कि कहाँ पर है, महासमुंद में है, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि ये जिन पत्थरों से बने हैं वो वही पत्थर है जिससे हमारे देश के द्वादश ज्योतिर्लिंग बने हैं, उन्हीं पत्थरों में से एक पत्थर में से बने हैं। कौन? हमारे गंधेश्वर महादेव।
ठीक है, आगे चलते हैं। पुरातत्वविदों के अनुसार इसके चारों ओर एक विशाल मंदिर था जो 12वीं शताब्दी के बड़े भूकंप और उसके बाद चित्रोत्पला नदी में आई बाढ़ के कारण नष्ट हो गया। मतलब हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, पुरातत्वविद हैं, उनका कहना है कि ये जो आपका गंधेश्वर महादेव का शिवलिंग है, इसके आसपास एक बहुत बड़ा क्या हुआ करता था, एक विशाल पूरी सभ्यता अनुरूप सभ्यता जैसी ये क्या हुई करती थी, मंदिर हुआ करती थी, जो 2000, जो 12वीं शताब्दी में आए एक बहुत बड़े भूकंप के बाद तहस नहस हो गई और उसके जो बचे हुए अवशेष थे वो भी चित्रोत्पला नदी यानी कि वर्तमान महानदी में एक भयानक बाढ़ आने के कारण वो सब क्या हो गया, वॉश आउट हो गया। लेकिन ये शिवलिंग बच गया है, है ना, जिसका जीर्णोद्धार हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने और छत्तीसगढ़ के पर्यटन विभाग ने मिल करके उसका क्या किया है, जीर्णोद्धार किया है। इसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है स्कंद माता की स्टेचू। स्कंद माता का स्टेचू हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये स्कंद माता की प्रतिमा हमें कहाँ मिलती है, मल्हार में मिलती है। और यहाँ लोकली इन्हें ग्राम देवी भी बोला जाता है या फिर गॉडेस ऑफ विलेज, ग्राम देवी या फिर गांव की देवी भी बोला जाता है। तो आपसे डायरेक्टली पूछागा स्कंद माता की प्रतिमा आपको छत्तीसगढ़ में कहाँ मिलती है? ऐसे तो बहुत मिलती है, लेकिन जो फेमस है वो है कहाँ की, मल्हार की, क्योंकि इनको माना जाता है कि ये पार्वती का रूप है। इन्होंने अपने गोद में बहुत ही ममतामयी तरीके से एक बालक को रखा हुआ है और ऐसा माना जाता है कि ये बालक जो है ये कार्तिकेय हैं और कार्तिकेय का ही दूसरा नाम स्कंद था, इसलिए ऐसा माना जाता है कि ये पार्वती माता और कार्तिकेय की क्या है, प्रतिमा है। और क्योंकि कार्तिकेय स्कंद है, ये उनकी माता है, इसलिए इन्हें स्कंद माता का एक रूप बताया जाता है। तो आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा कि स्कंद माता कहाँ पर है, कि प्रतिमा कहाँ पर मिलती है, तो ये हमको मिलती है कहाँ पर, मल्हार में, जो कि बिलासपुर में स्थित है। ठीक है, वही है आपका मातृत्व का एक बेहतरीन उदाहरण है जिसमें एक बच्चे को प्यार भरी मुद्रा में पकड़े हुए हैं। ऐसा माना जाता है कि यह देवी पार्वती हैं और उनके बेटे जो कार्तिकेय की मूर्ति है ये, है ना, क्योंकि कार्तिकेय का दूसरा नाम स्कंद भी है, इसलिए ये स्कंद माता की क्या हो जाती है, प्रतिमा बन जाती है। इसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है शिव सागर बांध, बेहद important, very important. One day exams में आप लोगों से टकराएगा ही ये क्वेश्चन, रूबरू होगा ही। आप लोगों से ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा, डायरेक्टली पूछेगा शिव सागर बांध कहां पर है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये अभी देखते हैं। सबसे पहला आपके लिए इंपॉर्टेंट है शिव सागर बांध इंपॉर्टेंट कहां पर है, बिलासपुर में है ये। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर एक जो आपकी प्रवासी पक्षी है, बहुत ही दुर्लभ दिखने वाली प्रवासी पक्षी, great sand plover, greater sand plover, greater sand प्लोवर नामक एक प्रवासी पक्षी है जो अफ्रीका, एशिया और यूरोप के बीच में क्या करती रहती है, अपना प्रवास करती रहती है। जिस तरफ ठंड ज्यादा पड़ती है, बारिश ज्यादा होती है, उस तरफ ये क्या करने लगती है, अपना प्रवास करने लगती है। तो ये एक प्रवासी या फिर माइग्रेंट बर्ड है। ये हमारे छत्तीसगढ़ में सन 2004 के बाद में अभी देखने मिल रही है। सन 2004 में इसे रायपुर के आसपास देखा गया था और अभी इसे देखा गया है कहां पर, शिव सागर बांध में। और ये शिव सागर बांध कहां पर है, आपके बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है, इसलिए ये हो जाता है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट। अगला हम देखते हैं चर्चित व्यक्ति या फिर पीपल इन न्यूज। ये वो लोग हैं जो किसी न किसी कारण से हाल फिलहाल में या फिर बोला जाए मई महीने के चौथे हफ्ते में छत्तीसगढ़ में न्यूज में बने रहे हैं। सबसे पहले हैं आपके संतोष चौबे। अब देख लेते हैं ये संतोष चौबे जो हैं ये किस कारण से हमारे छत्तीसगढ़ के न्यूज में बने हुए रहे हैं। तो पहला क्या है आपका, अंतरराष्ट्रीय भारत गौरव पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया जा रहा है। इंटरनेशनल भारत गौरव अवार्ड से इन्हें क्या किया जा रहा है, सम्मानित किया जा रहा है। कहां पर इन्हें किया जा रहा है, लग्जमबर्ग, जो कि फ्रांस सीनेट में है। फ्रांस सीनेट जो कि लग्जमबर्ग पैलेस में है और ये पेरिस में है। यहां पर इन्हें क्या किया जा रहा है, सम्मानित किया जा रहा है। कब किया जाएगा, इन्हें 5 जून 2024 को क्या किया जाएगा, सम्मानित किया जाएगा। और ये वर्तमान में जो आपके सीवी रमन यूनिवर्सिटी है छत्तीसगढ़ की और रविंद्रनाथ टैगोर यूनिवर्सिटी है, इसके क्या है, ये वाइस चांसलर हैं। तो संतोष चौबे जो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट से हैं, इन्हें क्या दिया जा रहा है, इंटरनेशनल भारत गौरव अवार्ड या फिर अंतरराष्ट्रीय भारत गौरव पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया जा रहा है। इसके बाद में हमारे पास में दूसरी जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट, 200% किसी न किसी एग्जाम में ये आएगा ही आएगा। ये है नीनू इटेयरा। <clears throat> मैं आप प्रोनाउंसिएशन के लिए क्षमा प्रार्थी हूं। नीनू इटेयरा ये आपकी दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की पहली आपकी महिला प्रबंधक, महाप्रबंधक बन गई हैं। मतलब she has become the first female, she has become the first female general manager of South East Central Railway. South East Central Railway की पहली क्या बन गई हैं, महिला महाप्रबंधक बन गई हैं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आप सभी को पता है साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का जो मुख्यालय है वो हमारे बिलासपुर में है। कंटिन्यूअसली लगभग पिछले डेढ़ दो सालों से हमारे जोन की जो ट्रेन्स हैं वो लेट होने का कंटिन्यूअसली एक क्या बना हुआ है, ट्रेंड बना हुआ है। किसी ना किसी कारणों से हमारी जो ट्रेन्स हैं वो लेट होती जा रही हैं। कुछ ट्रेनें दस दस बारह बारह घंटे भी लेट हो रही हैं। इन विषम परिस्थितियों में इन्हें बुलाया गया है, विशेष आमंत्रण के रूप में इन्हें बनाया गया है क्या, जनरल मैनेजर, और इनके ऊपर जिम्मेदारी होगी किस चीज की? पूरे साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे को लाइन अप करने की, डिसिप्लिन में लेकर के आने की। ऐसा कहा जाता है कि ये जो नीनू मैडम है ये बहुत ज्यादा डिसिप्लिन्ड है, जिनका काम शुरू होता है सुबह 11 बजे, ऑफिस वर्क शुरू होता है, लेकिन ये सुबह 7 बजे से ऑफिस पहुंच जाती हैं। शाम में अगर ऑफिस इनका बंद होना होता है 5 बजे 6 बजे, तो ये ऑफिस से निकलती हैं 10 बजे। तो हम होप कर रहे हैं कि जो साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की जोन की सारी ट्रेन्स का ये जो पूरा इशू चल रहा है वो जल्द से जल्द अब क्या होने वाला है, समाप्त होने वाला है। हालांकि हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट ये है, which amongst the following has, sorry, who amongst the following has become the first female general manager of South East Central Railway? Options में चार आएंगे, उनमें से आपको ऑप्शन लेना है किनका नाम, नीनू मैडम का। ठीक है, चलिए अगली जो हमारे पास में इंपॉर्टेंट है वो है स्मृति कटेलिका। ये पुणे महाराष्ट्र में आयोजित अखिल भारतीय लोक कला एवं सांस्कृतिक शा-, शास्त्रीय गायन प्रतियोगिता में तृतीय स्थान इन्होंने अखिल भारतीय स्तर पर प्राप्त किया है, थर्ड रैंक। और इसके साथ ही इनका चयन हो गया है किसके लिए? इनका चयन हो गया है international folk dance and singing competition, मतलब अंतरराष्ट्रीय लोक नृत्य एवं गायन प्रतियोगिता, जो कहां पर होने वाली है? थाईलैंड में होने वाली है, वहां पर इनका चयन हो गया है। और ये कौन है? हमारे छत्तीसगढ़ की तेरह वर्षीय बालिका, तेरह वर्षीय बालिका, और इनका नाम है स्मृति कटेलिखा। ठीक है, इसके बाद में हमारे आ गए हैं प्रमोद साहू। ये हमारे छत्तीसगढ़ के उभरते सितारे हैं। ये हमारे छत्तीसगढ़ के युवा रंगोली और पोर्ट्रेट आर्टिस्ट हैं, यानी कि rangoli and portrait artist of Chhattisgarh. और इन्होंने दुबई में, दुबई का जो आपका वर्ल्ड आर्ट है, सेंटर है वर्ल्ड आर्ट दुबई का, वहां पर इन्होंने एक क्या बनाया है, रंगोली बनाई है। और वो रंगोली ये आप लोगों के सामने प्रस्तुत है। ये है बैगिन की, यानी कि बैगिन की इन्होंने एक क्या बनाया है, रंगोली बनाया है। बेहद ही सुंदर, बेहद ही पूरी दुनिया में इनके चर्चा हो रही है प्रमोद साहू जी की, है ना। तो ये हमारे लिए वर्तमान में किसमें बना हुए हैं, current affairs में बने हुए हैं। आगे चलते हैं, अब स्पोर्ट्स में हमारे छत्तीसगढ़ का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। क्या ऐसा कोई स्पोर्ट्स का हमारा क्षेत्र है जहां पर हमारे छत्तीसगढ़ के लिए हमको कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम उपयोगी तथ्य मिलते हैं? तो बिल्कुल, सबसे पहला है छत्तीसगढ़ राज्य स्तरीय युवा एथलेटिक्स प्रतिस्पर्धा, Chhattisgarh state level youth athletics, youth athletics है ये, याद रखिएगा। और ये होने वाला है कहां पर?
ये हो चुका है ऑर्गेनाइज। ये पहली हमारा क्या बात किया जा रहा है, स्टेट लेवल यानी कि राज्य स्तरीय। तो ये कहां पर ऑर्गेनाइज कराया गया? ये स्वामी विवेकानंद स्टेडियम में कराया गया, जो कि कहां पर है? कोटा में है। और कोटा यानी कि राजस्थान नहीं, रायपुर। रायपुर का जो कोटा है वहां पर कराया गया है इसका आपका प्रतिस्पर्धा का आयोजन। और इसका आयोजन कराया किसने है? Selection committee of Chhattisgarh athletics association. मतलब छत्तीसगढ़ की जो एथलेटिक्स एसोसिएशन है उसने इसका क्या कराया है? आयोजन कराया है। और यहां से चयनित 29 जो आपके प्लेयर्स होंगे, एथलीट्स होंगे, 29 एथलीट्स, उन सभी को कहां पर ले जाया जा रहा है? उनको उस प्रतिस्पर्धा में ले जाया जाएगा जो बिलासपुर में होने वाला है जून महीने में, यानी कि नेशनल लेवल का आपका जो यूथ एथलेटिक्स कंपटीशन होने वाला है या फिर चैंपियनशिप होने वाला है, उन्नीसवां राष्ट्रीय यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 में जो होने वाला है उसमें सिलेक्शन के लिए ये प्रतिस्पर्धा आयोजित कराई गई थी, जिसमें से 29 आपके एथलीट्स छत्तीसगढ़ से क्या हो गए हैं, सेलेक्ट हो गए हैं। अब ये लोग पार्ट लेंगे किसमें? 19वीं राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप, जो कहां होने वाली है? बिलासपुर में, छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में होने वाली है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। दूसरा हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, छत्तीसगढ़ कबड्डी प्रीमियर लीग हाल ही में छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में कंटिन्यूअसली है, कंटिन्यूअस है, ऑपरेशनल है, आयोजित कराया जा रहा है। और ये छत्तीसगढ़ कबड्डी जो प्रीमियर लीग है इसका तृतीय संस्करण है। बस इतना ही हमको जानना है, आगे चलते हैं। एक जो हमारे पास में विविध तथ्य है या फिर मिसलेनियस है, हाल ही में ट्राइबल डिपार्टमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ ने एक डेटा जारी किया है, जिस डेटा में तथ्यात्मक रूप से यह बताया गया है कि पहाड़ी कोरवा के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन देख लेते हैं हम लोग। Pahadi Korwas one of the seven particularly vulnerable tribal groups of Chhattisgarh, यानी कि छत्तीसगढ़ के सात विशेष रूप से कमजोर आदिवासी समूहों में से एक है कौन? Pahadi Korwa. According to recent reports by tribal depart- department, the biggest reason that these tribal people are not getting developed even after continuous efforts by government is that they do not have permanent residence. मतलब सरकार के निरंतर प्रयासों के बाद भी जो पहाड़ी कोरवा लोग हैं वो विकास की राह पर क्यों नहीं पहुंच पा रहे हैं, इसका जो मुख्य कारण बताया गया है वो है क्या? इनके पास में स्थायी निवास नहीं है। अब आप बोलेंगे कि अगर सरकार कंटिन्यूअसली प्रयास कर रही है तो फिर इनके पास में स्थायी आवास क्यों नहीं है? प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी स्कीम्स हमारे यहाँ चल रही हैं, अटल आवास जैसी योजनाएं चल रही हैं, उसके बाद में इनके पास स्थायी आवास क्यों नहीं है? इनके पास स्थायी आवास इसलिए नहीं है क्योंकि इनका जो एक आदिवासी कल्चर है, एक ट्रेडिशन है, उसमें इनका एक ट्रेडिशन ये है कि अगर घर में परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो ये लोग उस घर को छोड़ करके सीधा नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। यहाँ परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु होने पर घर छोड़कर दूसरे घर में चले जाने की परंपरा है। जिन इलाकों, जिससे इन इलाकों में प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी योजनाओं भी सफल होने में बेहद मुश्किल होना, हो रही है, बेहद मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। अब वे मिट्टी और पत्तों से बने कच्चे घरों में रहते हैं। ये वो लोग हैं जो किसमें रहते हैं? कच्चा हाउसेज में, कच्चे घरों में रहते हैं, है ना। अब पहाड़ी कोरवा के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। ये are one of the seven vulnerable, particularly vulnerable tribal groups हैं जो छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ में सात विशेष रूप से पिछड़ी जनजातियां हैं और ये सात हैं आपके अबूझ माड़िया, बैगा, कमार, बिरहोर, पहाड़ी कोरवा। ये जो आपके पांच हैं इन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा क्या गया है, बताया गया, नोटिफाई किया गया है। और वहीं हमारा जो अलग से छत्तीसगढ़ राज्य में दो अलग से जनजातियां हैं जिनको क्या किया गया है, राज्य सरकार द्वारा घोषित किया गया है। ये है आपके भुंजिया और पंडो। तो यहाँ पर खत्म होता है हमारा आज का छत्तीसगढ़ का current affairs. इससे संबंधित हम आपके लिए कल यानी कि मंगलवार को लेकर के आएंगे एमसीक्यू सेशन। तब तक के लिए हमारे इस वीडियो को देखते रहिए, चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।